नमस्कार दोस्तों तो आज हम बात करेंगे NandanDenim Limited के बारे में। अब देखिए, इस कंपनी का एक अनाउंसमेंट हुआ है जिसमें कंपनी ने ये बोला है कि अगर आपके पास अगर एक शेयर है, आपके पास अगर एक शेयर है तो उसके बदले में दो शेयर मिलेंगे। तो देखिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अगर मान लीजिए कि अगर अभी इसका जो करंट मार्केट प्राइस है वे वन सिक्सटी फाइव रुपीज़ एट्टी पैसा है, तो कुछ लोग इसमें ये सोचते हैं कि अगर मुझे एक बदले के अगर दो शेयर मिल रहे हैं तो इसका मतलब ये ये समझते हैं कि एक सौ पैंसठ रुपये के और दो शेयर मिलेंगे, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। तो बस होगा क्या कि वन सिक्सटी फाइव रुपीज़ एट्टी पैसे को आपको दो से डिवाइड कर देना है, तो उस प्राइस में ही आपको दो शेयर मिल जाएगा। तो आप डिवाइड करके देख लीजिए, रफली लगभग लगभग 82 या 83 रुपीज़ के आसपास पड़ेगा। तो अब देखिए, अगर आपने ये शेयर 23 मार्च 2022 को अगर आपने खरीद लिया और इसका जो एक्स डेट है वह 24 मार्च है और इसका जो रिकॉर्ड डेट है वह ट्वेंटी फिफ्थ मार्च है, ठीक है। तो अगर किसी ने अगर ट्वेंटी फिफ्थ मार्च को ख़रीदा तो उनको एक के बदले दो शेयर नहीं मिलेंगे। अगर इस शेयर का अगर आप लाभ लेना चाहते हैं तो 23 मार्च से पहले या 23 मार्च को आप ये शेयर खरीद लीजिए। बट ख़रीदने से पहले चलिए हम थोड़ा सा कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, जो कंपनी है उसका जो मार्केट कैप है वह लगभग लगभग सात सौ पंचानवे करोड़ रुपीज़ है। Profit earning term to term देखा जाए तो 11.8 है, प्राइस टू बुक वैल्यू देखा जाए तो 1.7 है, यानी ये एवरेज है। इसका जो ऑपरेटिंग रेवेन्यू है, नेट प्रॉफिट, मतलब इसका जो फाइनेंशियल स्टेटस है वे काफ़ी ज़्यादा एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन पे है। और बेसिकली ये जो कंपनी होती है ये कपड़े बनाती है। आपने हो सकता है कि nandan denim limited का आपने कपड़े पहना होगा। तो देखिए किस तरह से इसका operating revenue, net profit, operating profit quarterly basis, operating revenue term to term, net profit, यानी सब में आपको हरे रंग का नज़र आ रहा है। अगर हरे रंग का नज़र आ रहा है इसका मतलब क्या है, वे कंपनी क्या बोलते हैं काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है। आरएसआई देखा जाए तो 65.5 है, एमएफआई का अगर इंडेक्स देखा जाए तो 87.3 है। उन्होंने ये शेयर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांगली ओवर बाउट हो चुका है। तो चलिए कंपनी का थोड़ा सा हम और फाइनेंशियल स्टेटस देख लेते हैं।
तो देखिए मार्च 17 में इसका जो रेवेन्यू था वह 1241 करोड़ था और उसका जो नेट प्रॉफिट था वह 72.5 करोड़ रुपीज़ था। बट अगर वही मार्च 21 में देखा जाए तो इस कंपनी का जो रेवेन्यू है वे मार्च 20 के कंपेयर से इसका जो रेवेन्यू है वे थोड़ा सा डिक्रीज हुआ है और इसका जो नेट प्रॉफिट है वे minus eight point seven crore rupees है। चलिए क्वार्टरली बेसिस पे देखा जाए तो कंपनी काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। दिसंबर 20 में 3 करोड़ का प्रॉफिट था, मार्च 21 में 15.3 करोड़ का था, जून 21 में 10.4 करोड़ रुपीज़ का था, सितंबर 21 में 22.2 करोड़ का था और दिसंबर 21 में 19.7 करोड़ रुपीज़ का था। यानी देखिए कंपनी लॉस होने के बावजूद भी जो एनुअली मार्च 21 में जो इसने ये जो लॉसेस दिया था उसके कंपेयर में देखा जाए तो कंपनी काफ़ी अच्छा ग्रो कर रही है। और देखिए अगर कंपनी का अगर हम चार्ट देखें, देखिए कंपनी का ये जो चार्ट है तो देखिए किस तरह से अगर मैं बात करूं 2014 तो लगभग लगभग ये 15 से 20 रुपए के बीच में ये शेयर ट्रेड किया करता था, ठीक है ना। बट देखिए उसमें जो किस तरह से इसमें एक तगड़ा ब्रेकआउट हमें देखने को मिला है। तो फिर 2017 में देखिए इसने हाई बनाया लगभग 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 एक सौ अस्सी रुपीज़ के ऊपर से भी इसने हाई बनाया। फिर 2017 के बाद ये शेयर नीचे की तरफ गिरना शुरू हुआ और गिरते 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 और ये आ गया 15 या 11 रुपीज़ के आसपास। 2020 और 2021 के बीच की मैं बात कर रहा हूँ। और फिर वहाँ से देखिए कितना एक तगड़ा ब्रेकआउट हो चुका है इस शेयर में। तो देखिए ये जो शेयर है ये काफ़ी ज़्यादा एक स्ट्रांगली ओवर बाउटेड शेयर हो चुका है। तो मैं आपको इसमें रिकमेंडेड नहीं करूँगा, अभी आप इसमें वेट कीजिए एंड वॉच कीजिए। देखिए क्योंकि ये ऑल टाइम ये अपने हाई पर है तो मुझे लगता है कि अगर आप ये शेयर लेते हैं तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा रिस्की साबित हो सकता है। तो देखिए अगर ये शेयर अगर फ्यूचर में अगर कभी भी 10 से 20 रुपए के बीच में अगर कभी भी आता है तो आप इस शेयर्स को ले सकते हैं। अगर वही कंपनी की अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात किया जाए तो प्रमोटर के पास 64.73% है, एफ आई के पास जो होल्डिंग है वह 2.08% है, म्यूचुअल फंड के पास इनके पास कोई भी होल्डिंग नहीं है और इनका जो शेयर है वह बिल्कुल गिरवी नहीं रखा हुआ है।
और देखिए मतलब कंपनी का तो प्रमोटर में कोई प्रॉब्लम तो है नहीं, और कंपनी का जो फाइनेंशियल स्टेटस भी है वे देखिए किस तरह से इसका हर चीज़ मतलब हमें ग्रोथ देखने को मिल रहा है। तो मैं तो बोलूँगा कि आप इस शेयर से अभी दूर रहिए, दूर रहिए इसलिए क्योंकि देखिए ये ऑलरेडी ये अपने ऑल टाइम हाई पे शेयर ये ट्रेड कर रहा है। तो आप बोनस के चक्कर में इसमें बिल्कुल नहीं रहना है। ऐसा नहीं है कि आपको ये वन सिक्सटी फाइव रुपीज़ के दो शेयर मिल जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। तो मैं आपको इसमें अभी सलाह दूंगा कि इस शेयर को आप अभी मत खरीदिए। मैं फिर से रिपीट किया, अगर ये फ्यूचर में अगर कभी अगर नीचे आता है 10 से 20 रुपए के बीच में, तब वहाँ से आप शेयर को लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। मेरे वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।